नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, एक तो वायरल फीवर के बाद मेरा गला खराब है, ऊपर से ऐसा बयान पीएम मोदी ने दिया है जिसके बारे में बोलते वक्त समझ नहीं आ रहा कि बोलूं तो बोलूं क्या। सुधीर चौधरी, अमीश देवगन, अमन चोपड़ा, रूबिका लियाकत, चित्रा त्रिपाठी, श्वेता सिंह, अंजना ओम कश्यप, सुशांत सिन्हा, लंबी चौड़ी एंकरों की फौज आज पीएम मोदी का ये वीडियो देखकर कहेगी कि मोदी जी हमारी तपस्या में आखिरकार ऐसी क्या कमी रह गई थी जो आपने एक झटके में पराया कर दिया और विपक्ष के पाले में हमें डाल दिया। पीएम मोदी ने मीडिया के बारे में ऐसा बोला है और मीडिया को ऐसा कोसा है कि मीडिया एंकर भी सुनकर हैरान रह जाएंगे कि मोदी जी आपने ऐसा जुल्म क्यों कर दिया, एक झटके में पराया कर दिया। पीएम मोदी तेलंगाना की रैली में खुद के अच्छे कामों की गिनती करा रहे थे कि मैंने क्या-क्या अच्छे काम किए हैं और आरोप लगा दिया कि मीडिया मेरे अच्छे कामों के बारे में जरा भी नहीं बोलता। पीएम मोदी ने मीडिया के बारे में क्या कहा, जरा ये बयान सुनिए जिसे सुनकर आपके पैरों तले से जमीन खिसक जाएगी कि मीडिया और मोदी जी के लिए क्या कर सकता है। जरा सुनिए बयान।
आपको जानकर के आनंद होगा मेरे तेलंगाना के भाई बहन, हमारे मीडिया वालों के लिए ये जो मैं बोल रहा हूं वो खबरें नहीं होती है, क्योंकि अगर ये खबरें छप जाए तो बाकी लोगों को बहुत नीचा दिखाना पड़ेगा, इसलिए ऐसी खबरों को दबा दिया जाता है।
एक बार फिर आप सुनिए, पीएम मोदी की जुबान भी हकला जाती है, शब्द मुंह में अटक जाते हैं क्योंकि उन्हें भी पता है कि वो झूठ बोल रहे थे। एक बार फिर सुनिए मीडिया पर क्या आरोप लगाते हैं।
आपको जानकर के आनंद होगा।
वैसे आनंद वाली क्या बात थी इसमें?
मेरे तेलंगाना के भाई बहन, हमारे मीडिया वालों के लिए ये जो मैं बोल रहा हूं वो खबरें नहीं होती है, क्योंकि अगर ये खबरें छप जाए तो बाकी लोगों को बहुत नीचा दिखाना पड़ेगा, इसलिए ऐसी
क, क, क,
खबरों को दबा दिया जाता है।
तो पीएम मोदी का आखिरी बात खत्म करते करते गले में बात अटक जाती है क्योंकि उन्हें भी पता था कि वो जो बोल रहे हैं वो बिना सिर पैर की बातें हैं। दिन रात मीडिया मोदी भक्ति में लगा रहता है, तमाम एंकर कोई कसर नहीं छोड़ते, हर कोई नंबर बनाने में रहता है कि पीएम मोदी की कितनी तारीफ की जाए और बिना बात के भी तारीफ कर दी जाती है और विपक्ष को नीचा दिखाने का कोई मौका हमारे देश का मीडिया नहीं चूकता। और पीएम मोदी आरोप लगाते हैं कि मेरी तारीफ इसलिए नहीं की जाती क्योंकि दूसरे नेताओं को नीचा दिखाना पड़ेगा। पीएम मोदी के ऐसे चुटकुले को लेकर कुछ लोग सोशल मीडिया पर क्या कहते हैं, पहले विपक्षी पार्टियों के नेता चुराते थे, अब विपक्ष के डायलॉग भी चुराने लगे। godi media वाले भी सोचते होंगे इनके सामने कुत्तों की तरह दुम हिलाना भी काम नहीं आया। ये स्वार्थी बंदा खुद के फायदे के लिए किसी का भी सत्यानाश कर सकता है।
दलाल मीडिया पूरे दिन देश में फेकू का गुणगान करता है और ये महाशय बोलते हैं मीडिया मेरी खबर नहीं चलाता है। तो पब्लिक हैरान है कि इतना न्योछावर होने के बाद भी पीएम मोदी मीडिया से शिकायत करते हैं कि मेरी खबरें नहीं दिखाई जाती, विपक्षी नेताओं को ज्यादा दिखाया जाता है, अगर मेरी खबरें दिखाएंगे तो दूसरों को नीचा दिखाना पड़ेगा। हालांकि मीडिया इसी काम में लगा है, विपक्षी नेताओं को नीचा दिखाता रहता है, पीएम मोदी की भक्ति में लगा रहता है, पीएम मोदी फिर भी संतुष्ट नहीं है। दरअसल पीएम मोदी का यह बयान दिखाता है कि उन्होंने जनता को महामूर्ख समझ लिया है और विक्टिम कार्ड वाली जो राजनीति है, सुधीर चौधरी का एक बार विश्लेषण आपने देखा होगा कि उन्होंने एक विक्टिम कार्ड दिखाया था, तो उस विक्टिम कार्ड का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं पीएम मोदी। उनको यह लगता है कि जनता के सामने मैं जितना विक्टिम कार्ड खेलूंगा उतना ज्यादा वोट मिलेगा। तो पीएम मोदी यह जताने की कोशिश करते हैं कि देखिए विपक्षी मुझे कितनी गालियां देते हैं, जनता मेरा साथ देती है, विपक्षी नेता गालियां देते हैं। यहां पर मीडिया के लिए भी विक्टिम कार्ड खेल गए कि देखिए मीडिया मेरे साथ कितना अन्याय करता है, आप जनता के भरोसे ही हूं मैं, मीडिया भी मुझे नीचा दिखाता है, मेरी खबरें नहीं दिखाता है। दोस्तों पीएम मोदी कई बार विपक्षी नेताओं पर आरोप लगाते हैं कि विपक्ष वाले हमेशा रोते रहते हैं, इसीलिए मीडिया, सुप्रीम कोर्ट, चुनाव आयोग सबकी बुराई करते हैं। मोदी कभी रोता धोता नहीं है। लेकिन आपने देखा होगा कि थोड़े दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का मजाक उड़ा रहे थे, आज कहते कि मीडिया मेरी खबरें नहीं दिखाता, क्योंकि अगर मेरी खबरें दिखाएगा तो दूसरों को नीचा दिखाना पड़ेगा। कुल मिलाकर रोने धोने वाली राजनीति इसी को कहते हैं कि खुद को बेचारा दिखाना है, विक्टिम कार्ड खेलना है और जनता को मूर्ख मान लेना है। यहां यह मान लिया गया है कि सामने बैठी जनता के पास बिल्कुल भी दिमाग नहीं है, मैं जो कहूंगा वो जनता मान लेगी। इसलिए भ्रष्टाचार से लेकर मीडिया तक पीएम मोदी हिपोक्रेसी की हद कर देते हैं। कई बार कहते हैं कि भ्रष्टाचार के खिलाफ मेरी लड़ाई है, इसलिए ये परिवारवादी रोते रहते हैं। अब अजीत पवार को भी ये परिवारवादी मानते थे, भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए, उसके बाद डिप्टी सीएम बना दिया। अशोक चव्हाण पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाए, रैलियों में लगाए, कारगिल के योद्धाओं के आवास खाने के आरोप लगाए, उनको राज्यसभा सांसद बना दिया। माना कि मीडिया सवाल जवाब नहीं करता, लेकिन जनता को भी सोचना चाहिए कि पीएम मोदी जिस तरह की डायलॉगबाजी रैलियों में करते हैं, उसके पीछे का जमीनी आधार क्या है, धरातल की सच्चाई क्या है। आप पीएम मोदी के इस तरह मीडिया पर आरोप लगाने को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। और आज ये बयान सुनकर उन एंकरों की हालत क्या होगी जिन्होंने भक्ति के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।